नमस्ते बच्चों, PCW के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में देखा था रेडियोग्राफी से कि हम Chest रेडियोग्राफी के बारे में पढ़ेंगे। जैसा मैंने आप लोगों को प्रीवियस रेडियोग्राफी में बताया था कि कोई भी रेडियोग्राफर, कोई भी स्टूडेंट हो, जब भी वो एडमिशन लेता है तो एक ऐसा रेडियोग्राफ, जैसे अपन बोले ना कि बहुत ज़्यादा रूटीन में अपन यूज़ लेंगे, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकली हमें नॉलेज इसकी मिलेगी। सबसे ज़्यादा क्लिनिकल प्रैक्टिस में जो अगर कोई रेडियोग्राफ यूज़ लिया जाता है, कोई रेडियोग्राफी अगर कोई स्टूडेंट या हमारा रेडियोग्राफर करता है, that it is our chest radiography. इसमें क्या होता है कि पेशेंट, कोई सा भी पेशेंट, अगर जैसे अपन बात करें कि कोई पेशेंट एक्स है, जैसे अभी मौसमी बीमारियाँ काफ़ी चल रही है, ठीक है, ठंड की वजह से, तो जब वो डॉक्टर के पास आएगा तो सबसे पहले अगर वो कोई रेडियोग्राफिक इन्वेस्टिगेशन देगा, that is chest radiography. यहाँ ये बहुत मोस्टली यूज़ लिया जाता है। जब कोई ऑपरेशन होना हो, कोई सा भी ऑपरेशन होना हो, एक रूटीन एग्जामिनेशन होता है Chest रेडियोग्राफी, ठीक है। कहीं जगह किसी भी सर्जरी में अगर कोई रूटीन एग्जामिनेशन होगा तो उसमें हमारा Chest रेडियोग्राफी सबसे ऊपर है। Chest रेडियोग्राफी एक ऐसा रेडियोग्राफिक प्रोसीजर है जिसके बारे में हर स्टूडेंट को बहुत क्लियरली पता होना चाहिए। अब क्लियर पता होने का मतलब क्या होता है? क्लियर पता होने का मतलब है कि सिर्फ ये नहीं कि आप आए, पोजीशन लगाया और एक्सपोज कर दिया। ये तो हो गए हमारे टेक्निकल फैक्टर्स, ये तो हो गया हमारा प्रैक्टिकल नॉलेज। अब थ्योरेटिकल नॉलेज की बात करें तो हमारी जो Chest, हम हमारे जो रेडियोग्राफ मिला, हमें जो फाइनल इमेज मिली, उसमें हमें कौन कौन सी ANATOMY देखने को मिलेगी, इसके बारे में भी एक स्टूडेंट को अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। तो क्योंकि हमारा ANATOMY और रेडियोग्राफी सब्जेक्ट वैसे भी साथ साथ चलता है, तो हमें ANATOMY के बारे में पता होना चाहिए। ANATOMY से रिलेटेड अगर बात करें कि जब कोई ANATOMY, जब भी कोई पार्ट स्ट्रक्चर हमें X-ray इमेज में मिलता है तो उसको रेडियोलॉजिकल ANATOMY कहते हैं, उसे अपन सिंपल रेडियोग्राफिक ANATOMY भी कह सकते हैं। तो इसकी रेडियोलॉजिकल ANATOMY कैसी होगी, इसके बारे में आप लोगों को थोड़ा थोड़ा आइडिया होना चाहिए, नहीं है तो आप लोगों को लेक्चर्स में बता दिया जाएगा। तो सबसे पहले अगर Chest पढ़ते हैं तो कुछ कुछ चीज़ें कि मोस्ट कॉमन एग्जामिनेशन, वैसे एग्जाम में कहीं आपसे ये नहीं पूछा जाता है कि Chest रेडियोग्राफी पे निबंध लिखिए, लेकिन हम लोगों को कोई भी चीज़ पढ़ो तो उसके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज तो होनी चाहिए, ठीक है। दूसरी अगर अपन इससे बात करें कि अगर स्टूडेंट की बात करें तो क्लिनिकल प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा इसी एग्जामिनेशन के थ्रू होती है। अगर कोई अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस स्टार्ट भी करता है तो सबसे पहले इसी एग्जामिनेशन को वो लर्न करता है। तो इसके बारे में थोड़ा सा पता अपन लोगों को करते हैं। अब अपन देखें कि इसकी जो हमारी रेडियोलॉजिकल या रेडियोग्राफिकल जो हमारी ANATOMY है, उसको अपन कैसे डिवाइड करते हैं। तो Chest के बारे में आप लोगों को पता होगा कि Chest को हम थोरेक्स भी कहते हैं। ये एक बहुत सिंपल सा शब्द है। Chest को Chest क्यों कहते हैं, ये अभी अपने अपने आप में एक अच्छा क्वेश्चन होता है। तो मैं चाहूँगी कि बच्चे इस पर कमेंट करें कि Chest को Chest क्यों कहते हैं, इसका नाम Chest क्यों पड़ा। हम जब इसको पहले स्टार्टिंग में थोरेक्स बोलते थे तो हमने इसको Chest बोलना क्यों शुरू किया, ठीक है। तो हमारा जो थोरेक्स है या Chest है, ये क्या होता है, हमारे जो ट्रंक है, ट्रंक मतलब धड़, ट्रंक का अपर पोर्शन, अपर पोर्शन होता है, किस किस के बीच में स्थित होता है, नेक और एब्डोमन के। ये इसकी क्या हो गई, लोकेशन हो गई, पोजीशन हो गई, स्थिति हो गई, ठीक है। तो अगर कोई पूछे कि Chest के बारे में अगर दो शब्द कही है तो आप सीधा सीधा सा कह सकते हैं कि Chest जिसे हम थोरेक्स कहते हैं, ये हमारे ट्रंक का अपर पोर्शन है जो नेक और एब्डोमन के मध्य स्थित होता है। अब हम बात कर रहे थे इसकी रेडियोग्राफिकल ANATOMY की। टॉपिक कभी-कभी दूर हो जाता है क्योंकि कोई भी चीज़ हम पढ़ेंगे तो basics बीच में आते हैं और basics हम अगर भूल जाएंगे तो उसके आगे पीछे का हमें कुछ भी याद नहीं रहेगा। सिर्फ आप एक रट्टू तोते के समान हो जाएंगे कि हमने रट लिया। अगर basics याद है तो कुछ भी नहीं पढ़ोगे तो भी काफ़ी कुछ कर जाते हो, ठीक है। तो हम देखें, हमने हमारी इसकी ANATOMY को या Chest को सिंपल सिंपल समझने के लिए तीन पार्ट में डिवाइड किया। पहला है बोनी थोरेक्स, ठीक है। बोनी का मतलब होता है हड्डियाँ, थोरेक्स मतलब हमारा जो Chest वाला पार्ट है। तो अब बोनी थोरेक्स, इससे ही पता चलता है, नाम से ही पता चल रहा है कि ये एक हमारा बोन से रिलेटेड पार्ट है। इसमें हम बोन्स के बारे में देखेंगे, जितना भी इसके अंदर स्ट्रक्चर है सारा बोनी स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब ये एक तरीके का क्या होता है, केज होता है। हमारे जितने भी Chest के ऑर्गन्स हैं वो सारे एक प्रोटेक्टिव केज में प्रोटेक्शन के प्रोटेक्ट प्रोटेक्टिव रहते हैं, सॉरी, तो उसे हम बोनी थोरेक्स कहते हैं। अब ये प्रोटेक्शन क्यों ज़रूरी है, ये बोनी थोरेक्स होना हमारी बॉडी में क्यों ज़रूरी है? अगर इनकेस एक बार सोचो कि बोनी थोरेक्स नहीं है, पसलियाँ वगैरह नहीं है और किसी ने आपको जोर से मुक्का मारा तो आपके lungs डैमेज, हार्ट डैमेज। तो एक तरह से जैसे वही सिंपल स्केलेटन सिस्टम क्यों ज़रूरी है कि हमारे जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, जैसे ब्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए स्कल ज़रूरी है, उसी तरीके से हमारे Chest के जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए बोनी थोरेक्स ज़रूरी है। दूसरा हम इसमें जो स्ट्रक्चर देखेंगे हमारे प्रॉपर रेस्पिरेटरी सिस्टम वाली, जो प्रॉपर रेस्पिरेटरी सिस्टम है, फेरिंग्स एक हमारे डाइजेशन सिस्टम का और रेस्पिरेटरी सिस्टम का दोनों का पार्ट होता है, इसलिए हमने इसमें शब्द यूज लिया है रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रॉपर, मतलब हम फेरिंग्स को इसमें शामिल नहीं करेंगे, ठीक है। तो कहीं आप बुक्स में देखोगे कि आपको Chest Radiography के नाम से कोई प्रॉपर एक टॉपिक नहीं मिलता है, आप कंफ्यूज हो जाते हो कि हम इसमें क्या क्या पढ़े, कहीं अपर वे के नाम से है, लोअर वे, लोअर एयरवे के नाम से है। तो हमारा जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है जो लेरिंग से शुरू होता है और हम lungs तक इसके बारे में देखेंगे तो हमें पता होना चाहिए कि इस ये जितने भी अब लेरिंग से हो रहा है तो आप इसमें सॉफ्ट टिश्यूज नेक के बारे में भी देखेंगे, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे से रिलेट करती हुई होती है। अब जैसे बोनी थोरेक्स है, बोनी थोरेक्स का पार्ट होता है स्टर्नम, तो स्टर्नम से रिलेटेड भी हमारी एक रेडियोग्राफी एग्जाम में पूछी जाती है, तो वो Chest में ही है, तो हम Chest में स्टर्नम के बारे में भी देखेंगे, ठीक है। तीसरा पार्ट होता है, हम, हमने इसको तीसरे पार्ट में डिवाइड किया है, दैट इज our mediastinum, ठीक है। मीडियास्टिनम क्या होता है? मीडियास्टिनम होता है हमारे lungs के बीच वाला स्पेस। अब इसके अंदर भी बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होती है जिसके बारे में अपन देखेंगे। आप लोग अगर देखें कि जो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में लेरिंग्स के वहाँ पे कार्टिलेजेस होती है, हमारे थायराइड, थायराइड कार्टिलेज हो गया, थायराइड या पैराथायराइड जो भी हमारी ग्लैंड होती है उसको मीडियास्टिनम में काउंट नहीं करेंगे। लेकिन जैसे थाइमस है, थाइमस को हम मीडियास्टिनम में काउंट करते हैं, ठीक है। और भी हमारी जो हार्ट, हमारा जो हार्ट है, हमारी जो ग्रेट, ग्रेटर वेसल्स है, ठीक है, इन सबको भी हम मीडियास्टिनम में काउंट करते हैं। तो इन सब के बारे में हम स्टडी करेंगे। तो ये अगर आप सामने बोर्ड पे देखो तो ये हमारा एक रेडियोग्राफिक ANATOMY है, मतलब आपको Chest पढ़ना है, अगर आप पढ़ते हुए आए होंगे, अगर आपने क्लासेस में पढ़ा होगा तो स्टार्टिंग जैसे ही Chest का नाम आता है क्लास में स्टार्ट क्या हो जाता है, Chest पी है, पोस्टीरियर टू एंटीरियर। और तो भाई पोस्टीरियर टू एंटीरियर आप पढ़ लोगे, लेकिन आपको पता तो होना चाहिए कि उसमें आप पढ़ोगे क्या, ठीक है। जब तक आप लोगों को उसके अंदर के स्ट्रक्चर से नहीं पता तो आप कैसे पढ़ोगे। अगर आपको नहीं पता होता बोनी थोरेक्स में क्या क्या है और आपको कह दे कोई कि ये Chest पी ए है, ये Chest ए पी है, लेटरल व्यू है, तो इसमें आपको क्या दिख रहा है, तो जो हम देखेंगे वो सारा इसमें आएगा। तो हम देखते हैं सबसे पहले बोनी थोरेक्स के बारे में। बोनी थोरेक्स में अगर अपन देखें तो इसका जो मेन स्ट्रक्चर है हमारा स्टर्नम। एंटीरियर अगर हम इसको देखेंगे तो स्टर्नम है। स्टर्नम को भी हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, जो भी अपन डायग्राम में देखेंगे। सुपीरियर अगर हम इसको देखेंगे तो हमारी स्केपुला, हमारी बॉडी में दो स्केपुला, क्लेविकल, ठीक है, और 12 पेयर्स ऑफ रिब्स, 12 जोड़े हमारी पसलियों के, ठीक है। और अगर हम देखें तो 12 हमारी टी वर्टिब्रा। तो थो-, बोनी थोरेक्स को समझने के लिए अपन एक बार अच्छे से डायग्राम देखते हैं। तो सामने आपको एक बोनी थोरेक्स का डायग्राम दिखाई दे रहा है। सीधा सीधा इसको अगर बोले, इसका दूसरा नाम है, ये है हमारा थोरेसिक केज।
बोनी थोरेक्स से काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, थोरेसिक केज, ठीक है, इसको थोरेसिक केज भी कहते हैं, और जो अदर पार्ट है इसको बोलते हैं थोरेसिक विसरा, मतलब थोरेसिक के अंग, और ये हमारे थोरेसिक का केज मतलब इसका कवर, ठीक है। तो सबसे पहले हमने देखा था स्टर्नम। एंटीरियरली अगर हम इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं तो हमें स्टर्नम सबसे पहले दिखाई देता है। स्टर्नम को भी हमने तीन सब डिवीजन, तीन पार्ट में डिवाइड किया है, मैनुब्रियम, बॉडी और जिफाइड प्रोसेस, ठीक है। ये जो हमारा पार्ट है सुपीर, इसका सबसे ऊपर वाला, ये होता है हमारा मैनुब्रियम, ये होता है हमारा बॉडी जो बिल्कुल सेंटर और लार्ज पार्ट है, और ये बिल्कुल स्मॉल और लास्ट जो पार्ट है that is our xiphoid process. अब इसको आप अगर देखेंगे तो आप फील कर सकते हैं, अगर आप अपने ट्रंक वाले एरिया, ट्रंक वाले एरिया में देखेंगे तो आपको जुगुलर नॉच बिल्कुल क्लियर फील होती है। आगे अगर अपन रिब्स को क्लेविकल के पास में देखें, ठीक है, जिफॉइड प्रोसेस आप फील कर सकते हैं अपने एब्डोमेन के थोड़े ऊपर वाले पार्ट में आप देखोगे तो जिफॉइड प्रोसेस को आप फील कर सकते हो। मैं ये क्यों बता रही हूँ आप लोगों को, क्योंकि जब हम सी आर, सी आर मतलब सेंट्रल रे, जो अपन लोगों ने फर्स्ट लेक्चर, फर्स्ट सेकंड लेक्चर में देखा है कि जब हम चेस्ट एक्सरे में सी आर को किस तरीके से इंजेक्ट, किस तरीके से उसको प्रोजेक्ट करेंगे कि सी आर कहाँ से निकल रही है, कहाँ एंटर हो रही है, तो इन सब के लिए हमें एक लैंडमार्क्स होने चाहिए जो हम लोगों ने पढ़ा था सरफेस लैंडमार्क। तो यहाँ ये जो चीज़ें हैं ना, ये एक तरह से सरफेस लैंडमार्क का काम करती है। आगे आप देखोगे, हमने अगर इसको एंटीरियर देखा तो स्टर्नम और बाकी स्ट्रक्चर देखे तो क्लेविकल। क्लेविकल का हमारा एक पार्ट स्टर्नम से आके जुड़ता है जो स्टर्नोक्लेविकल जॉइंट बनाता है, और दूसरा पार्ट एक्रोमिया स्केपुला के एक्रोमिया स्ट्रक्चर से आके जुड़ता है जो एक्रोमियो क्लेविकल जॉइंट बनाता है। आप लोगों को एक बात मैं बता दूं अच्छे से, एग्जाम में एसी जॉइंट या फिर स्टर्नो क्लेविकल क्लेविकुलर जॉइंट काफी बार पूछा जाता है पांच नंबर में, या फिर स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट और एक्रोमियोक्लेविकुलर जॉइंट दोनों मिला के दस नंबर में क्वेश्चन पूछा गया है आप लोगों से प्रीवियस ईयर में। तो जब तक आप लोगों को बोनीथोरेक्स का अगर आइडिया नहीं होता, अब जैसे आप लोगों को पता है बोनीथोरेक्स क्या है, तो आप लोगों के दिमाग में स्टर्नोक्लेविकुलर जॉइंट अगर इसकी रेडियोग्राफी पढ़नी है तो हमें चेस्ट रेडियोग्राफी पढ़नी होगी, ठीक है। और दूसरी जो स्ट्रक्चर है वो है हमारी स्केपुला, ये भी हमारी दो होती है ह्यूमन बॉडी में। हमारे बारह जोड़ी रिब्स हमारी ह्यूमन बॉडी में बात की जाए ट्वेल्व पेयर्स ऑफ रिब्स के पाए जाते हैं, जिसमें से जो हमारी सात है, जैसे one two three four five six seven, seven जो है, सेवन हमारी टू रिब्स होती है।
इनको ट्रू रिब्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हमारे स्टर्नम से डायरेक्ट जाके जुड़ती है, ठीक है। आठ से लेके दस वाली जो हमारी आठ नौ दस है, ये हमारे सेवन रिब्स से जाके जुड़ती है, तो इनको फॉल्स रिब्स कहते हैं। एक से सात तक ट्रू रिब्स, आठ से दस तक फॉल्स मतलब झूठी, और ग्यारह बारह, ग्यारह बारह जो है वो किसी के साथ जुड़ती नहीं है, वो फ्लोटिंग मतलब एक तरह से तैरती रहती है हवा में, ऐसे मानो, ऐसा नहीं है कि उड़ उड़ के भाग जाएगी इधर उधर, मतलब वो किसी के साथ कोई आर्टिकुलेशन आगे से नहीं करती है। तो ये होती है हमारी फ्लोटिंग रिब्स। तो हमने, हम देखें, हमने रिब्स को भी तीन सेक्शन में डिवाइड किया है। कौन कौन से सेक्शन में रिब्स अगर अपन देखें, ट्रू, फॉल्स और फ्लोटिंग। इस तरीके से हमारी बारह रिब्स होती है। और जो हमारी एक थोरेसिक वर्टिब्रा है जो हमें चेस्ट रेडियोग्राफ में दिखती है, अगर आप सामने देखोगे, ठीक है, सर्वाइकल वर्टिब्रा सी सिक्स और C seven, C six C seven से लेके L two, L two L three तक हमें एक चेस्ट रेडियोग्राफ में वर्टिब्रा दिखती है। Clear visualisation C six C seven का और टी टी टेन से होता है। आप ये नहीं कह सकते क्योंकि वो डिपेंड करता है कि आप एपी करते हो पीए करते हो, इतना इतना आप लोगों को इसमें बॉडी पार्ट दिखाई देता है, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को बताया था कि कोई भी चीज़ है, कोई भी अपन जब रेडियोग्राफ करते हैं तो हमें उसके सरफेस लैंडमार्क पता होने चाहिए। तो अब आप लोगों को बोनी थोरेक्स के कौन कौन से सरफेस लैंडमार्क है जिसको आप कौन कौन सी रेडियोग्राफी में आपको मदद मिलेगी। तो जैसे फॉर एन एग्जाम्पल अपन देखते हैं chest PA, posterior to anterior और चेस्ट एपी। पीए का मतलब है कि पेशेंट जो है, पेशेंट का, जैसे ये हमारा एक पेशेंट है, ये इसका एंटीरियर साइड है, ये इसका पोस्टीरियर साइड है, ठीक है। तो अब आप अगर अपन पीए की बात करें तो हमारा जो डिटेक्टर है वो इस तरफ होगा, पेशेंट का फेस किधर की तरफ होगा, डिटेक्टर की तरफ। तो अब हमें हमारे सामने एक चैलेंज होता है कि हम सीआर कैसे प्लेस करें, मतलब पेशेंट को कैसे प्लेस करें और जो एक्सरे ट्यूब से सीआर आ रही है वो कहाँ से एंटर हो और कहाँ से एग्जिट हो। तो जब कोई सा भी एक ये आप बोनस मानो या एक ट्रिक मानो, कोई भी बॉडी पार्ट जब होता है, जैसे मान लो एब्डोमेन चेस्ट वगैरह आ गया आप लोगों के एग्जाम में आ गया और आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपको याद नहीं है कि हमें कहाँ कहाँ सेंटर रे करना है। वैसे चेस्ट का इन सबका आप सबको पता होता है जनरल, तो बड़े पार्ट में हम क्या करते हैं, मिड ऑफ द आईआर लिख देते हैं कि जो हमारी केसिट है उसके बीचों बीच, ठीक है। क्योंकि हम हमेशा पेशेंट को सेंटर ऐसे करते हैं कि उस पेशेंट का कोई सा भी जो बॉडी पार्ट है उसका सेंटर और हमारे आईआर का सेंटर बिल्कुल इक्वल हो, ठीक है। तो अगर अपन इसके सरफेस लैंडमार्क देखें तो टेक्निकल देखें तो जो हमारा सी सेवन है, सी सेवन का वर्टिब्रल प्रोमिनेंस है, आप फील करके देख सकते हैं अपनी नेक पे आपको एक उभार सा महसूस होता है गर्दन के यहाँ। अगर आप थोड़ा फ्लेक्स करेंगे अपनी नेक को तो क्लियर क्लियर आप लोगों को विजुअलाइज होगा, क्लियर फील होगा, ठीक है, ये प्रोमिनेंट। तो यहाँ से सेवन से एट इंच बिलो।
ये होता है हमारा टी सेवन। तो ये सेंटरिंग हुई हमारी पीए के, आप लोगों को याद करने के लिए भाई टी सेवन पे सेंटरिंग करनी है। अब टी सेवन आप कैसे पहचानोगे, हमारे वर्टिब्रल प्रोमिनेंस से सेवन से एट इंच, ठीक है, सात से आठ इंच अगर अपन बिलो जाएंगे तो वो हमारे पीए की सेंटरिंग करने के काम आएगा। एक बार सामने अगर आप देखो बोर्ड पे तो क्लियर आप देखोगे कि वर्टिब्रल प्रोमिनेंस है, कहाँ होता है वर्टिब्रल प्रोमिनेंस, हमें जो महसूस होता है वो होता है हमारे सी सेवन पर, ठीक है। अब हमें सेंटरिंग करनी है Chest पीए की, तो कहाँ करेंगे, सेवन से एट इंच। मैंने सेवन से एट इंच इसलिए बोला है कि जैसे मेल और फीमेल में एक, एक इंच का गैप होता है कि, या फिर कभी-कभी पेशेंट बल्कि भी होता है, पेशेंट पतला भी होता है, ये इसे बोलते हैं हम बॉडी हैबिटस, ठीक है। आप लोग एनाटॉमी में देखेंगे कि बॉडी हैबिटस क्या होता है, कि पेशेंट कौन सा होता है, तो ये एक अलग चीज़ है, लेकिन दिमाग में जब बॉडी की अलग-अलग स्ट्रक्चर होती है इसे बोलते हैं बॉडी हैबिटस, ठीक है। तो आप ये देखो कि पीए पोजीशन में हमने वर्टिब्रल प्रोमिनेंस से सात से आठ इंच नीचे किया तो T seven mid of the thorax, यहाँ अपनी सेंटरिंग होगी। अगर ऐसा ही अपन देखें एग्जाम्पल के तौर पे, मैंने अभी आप लोगों को बताया था जुगुलर नॉच, हमारे स्टर्नम के उसमें जुगुलर नॉच, तो जुगुलर नॉच से चार से पाँच इंच, मतलब चार, अगर सबसे सिंपल मेथड होता है जुगुलर नॉच से नापने वाला कि इस तरीके से आप यहाँ जुगुलर नॉच पे आप यहाँ थंब रखिए और इधर फिंगर, तो आप इतनी डिस्टेंस पे समथिंग पाँच से छः इंच के डिफरेंस पे आप लोगों को ए, सॉरी एपी में आपको सेंटरिंग करनी होती है, ठीक है। अगर जब अपन Chest एपी की बात करें तो आप इसकी सेंटरिंग जुगुलर नॉच से समथिंग चार से पाँच इंच बिलो इसकी सेंटरिंग करेंगे तो आप लोग जब रेडिएशन देखेंगे तो ये टी सेवन से ही होके निकलेगा। तो ये एक हमारा, हमारे बोनी थोरेक्स से हमें फ़ायदा होता है। Chest एपी और पीए में जब अपन सेंटरिंग करते हैं तो हमें बोनी थोरेक्स के बारे में आइडिया है तो हम उसमें अच्छे से सेंटरिंग कर पाते हैं, ठीक है। तो ये अपन ने बोनी थोरेक्स के बारे में देखा है। अगर अपन बात करें हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रॉपर में हम किस किस के बारे में पढ़ेंगे, ये आपको थोड़ी बहुत ANATOMY क्लियर होनी चाहिए। देखो बच्चों, जो जो अपने इसमें है, जो जो क्लियर बहुत ज़्यादा यूज़ आ रहा है मैं आप लोगों को बताया जा रही हूँ, बाकी थोड़ा थोड़ा आप लोगों को भी होमवर्क टाइप का होना चाहिए कि रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रॉपर में लेरिंग्स, ट्रेकिया, हमारे ब्रोंकाइज, लेफ्ट और राइट ब्रोंकाइज और lungs, ठीक है, lungs की स्ट्रक्चर्स कैसी होती है, ये सब आप लोगों को ANATOMY में पढ़ाया जाएगा। अभी अपन यहाँ पढ़ेंगे तो फिर वो पूरा एक चैप्टर अलग ही हो जाता है, ठीक है। फिर बात करते हैं मीडियास्टीनम की, ठीक है। मीडियास्टीनम में हम कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स देखेंगे, तो अगर अपन डायग्रामेटिक देखें ठीक है, तो ये हमारा मीडियास्टीनम है। मीडियास्टीनम क्या होता है कि दोनों lungs के बीच का स्पेस। अब दोनों lungs के बीच में जो जो स्ट्रक्चर्स आ रही है वो सारी हमारी मीडियास्टीनम में आएगी। जैसे थाइमस ग्लैंड हो गई, ठीक है, जैसे थाइमस ग्लैंड हो गई, हमारा हार्ट हो गया, आर्टरीज हो गई, ठीक है, ट्रेकिया हो गई, इसके बारे में अपन इसमें देखेंगे, और इसोफेगस। ये सारी स्ट्रक्चर हमारे मीडियास्टीनम में आएगी, तो मीडियास्टीनम के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। तो अपन अगर जर्नल देखें कि हमारी रेडियोलॉजिकल ANATOMY में हमें इन सारे पोर्शंस को अच्छे से पढ़ना है, तभी आप लोगों को एक अच्छा रेडियोग्राफर बनने में मदद मिलती है। एक रेडियोग्राफर बनना, एक अच्छा रेडियोग्राफर बनना, एक स्टूडेंट बनना, एक अच्छा स्टूडेंट बनना, दोनों में डिफरेंस होता है, ठीक है। आगे अगर अपन बात करेंगे, अब हम बात करते हैं हम सिलेबस जो हम पढ़ने वाले हैं कि कौन-कौन सा हम व्यूज़ पढ़ेंगे, उन सब के बारे में अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। आप लोगों को अब तक ये पता होना चाहिए कि इसकी रेडियोलॉजिकल ANATOMY क्या होती है और ये Chest, हम Chest को क्यों Chest कहते हैं, इसके बारे में आप ज़रूर हमें बताएं। तब तक के लिए पढ़ो। Thank you, good bye.